नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दो नवंबर को यानी कि बुधवार को आंवला नवमी है और आंवला नवमी जो है, आप वैसे भी जानते हैं कार्तिक का पूरा महीना भगवान विष्णु को समर्पित है और आंवला नवमी भी भगवान विष्णु को समर्पित है। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने का दिन है, भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने का दिन है। ये इसलिए आंवला नवमी के दिन जो कोई भी उपाय किए जाते हैं वो उसी के उसी दिन ही फल देते हैं। आप कहते हैं ना कि कोई दस दिन बाद फल देता है, कोई पाँच दिन बाद, एक सप्ताह बाद, कोई सवा महीने बाद उपाय किए गए का फल मिलता है, लेकिन आंवला नवमी के दिन किया गया फल आज के आज ही आपको फल मिलता है। आपको बारह घंटे चौबीस घंटे के अंदर उसके रिजल्ट मिलते हैं। इसलिए आंवला नवमी के दिन भोले नाथ की और भगवान विष्णु की दोनों की आराधना जरूर करें। दो तरीके से आपको आराधना बताऊंगी, उपाय बताऊंगी, जो आप शीघ्र अपने बच्चों के विवाह के लिए, यानी कि मैं माता पिता से बात कर रही हूँ, अपने बच्चों के विवाह के लिए आप करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको इसके रिजल्ट बारह चौबीस घंटे के अंदर ही मिलेंगे, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा है आज के आज ही इसके रिजल्ट मिलते हैं। भगवान विष्णु की इतनी कृपा मिलती है। भगवान श्री हरि विष्णु का उपाय करने के लिए आपको कहूँगी दो तरीके हैं। एक तरीका तो ये है कि अगर आपके आसपास कहीं आंवले का वृक्ष हो तो उपाय करें, और अगर आंवले का वृक्ष ना हो आपके पास तो भी आप उपाय करें। दोनों ही तरीके बताऊंगी। दोनों तरीके आपको बता रही हूँ कि अगर वृक्ष है आपके पास आंवले का तो आप आंवले के वृक्ष में अपने बच्चों के तुरंत विवाह योग बनाने के लिए, देखिए सुबह करें उपाय को, चाहे शाम को कर लें, कोशिश करें अगर कर सके तो शाम को कर लें, नहीं तो सुबह भी कर सकते हैं। नहा धो के पीले वस्त्र पहनिए और आंवले का वृक्ष आपके आसपास कहीं हो, पार्क में, कहीं किसी मंदिर में लगा हो और कहीं किसी घर पर लगा हो तो उसकी पूजा करें बच्चों के विवाह के लिए। एक तो आंवले के वृक्ष को दूध की धार जरूर अर्पित करें, जल में मिला के करें, चाहे आप अकेला दूध अर्पित करें, लेकिन दूध की धार आपको आंवले के वृक्ष में अर्पित करनी है बच्चों के विवाह की मनोकामना पूर्ति के लिए। ये मैं माता पिता से बात कर रही हूँ। और बाई चांस अगर माता पिता नहीं कर पाते हैं तो फिर बच्चे कर लें उपाय, इसमें मनाही नहीं है, लेकिन दूध की धार अर्पित करनी है। आंवले के वृक्ष के तने पर आपको पीली हल्दी से, हल्दी लेके जाना है, साथ में हल्दी से एक स्वास्तिक बनाना है आपको वहाँ पर, और मोली का धागा लेके जाना है। उसकी परिक्रमा करते हुए, आंवले के वृक्ष की परिक्रमा करते हुए आपको मोली का धागा वहाँ उसके चारों तरफ लपेटना है। वो आप तीन बार लपेट सकते हैं, क्योंकि भगवान विष्णु को तीन का अंक प्रिय है, गुरु का अंक तीन का होता है। आप तीन बार परिक्रमा करके और लपेट सकते हैं उसको। ये तो हुआ उपाय वहाँ का। और फिर उसके नीचे आपको अब मनोकामना पूर्ति के लिए क्या करना है कि आपको अपना कोई भी आपके पास हो, जैसे महिलाओं के पास साड़ी का पल्ला होता है या सूट पहना हो तो दुपट्टे का पट्टा पल्ला होता है, उसको फैलाकर विष्णु भगवान के आगे दोनों हाथों से उस पल्ले को फैला के और उनसे आप भीख मांगिए, याचना करिए, विनती करिए, प्रार्थना करिए कि बच्चों के तुरंत विवाह योग बने और शीघ्र विवाह हो जाए उनके। भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी, भगवान श्री हरि तुरंत मनोकामना पूर्ण करते हैं, कहते हैं उसी के उसी दिन ही वो सबकी मनोकामना पूर्ण करते हैं और तुरंत उसी वक्त पॉजिटिव रिजल्ट दिखते हैं आपको। ये आपको आ, करना है। अगर वृक्ष मिल जाए आपको पास में तो, और अगर मान लीजिए वृक्ष नहीं मिलता है आपको तो फिर दूसरा उपाय बता रही हूँ कि आपको फिर घर पर उपाय करना है तो कैसे करना है। आपको घर पर उपाय बताना शुरू करूँ उससे पहले एक छोटा सा निवेदन करना चाहूँगी कि अगर वीडियो को आप बहुत प्यार से देखते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब करना कभी भी ना भूलें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको इसी तरह के वीडियो लगातार मिलते रहें। आगे बता रही हूँ कि अगर आंवले का वृक्ष आपके पास ना हो तो फिर माता पिता या बच्चे किस तरह से घर में उपाय करें। घर में आप अपने पूजा घर में उपाय करिएगा। आपको पाव भर आंवले ले आइए, आंवले बाज़ार से मिल जाएंगे, आराम से मिल जाएंगे आंवले बाज़ार से, हरे आंवले जो होते हैं वो लेके आइए। पाव भर आंवले लाके और उसको फिर भगवान विष्णु की, माँ लक्ष्मी की सामने चित्र हो आपके पूजा घर में, चित्र के आगे आप एक थाली लीजिए, थाली में आप हल्दी का स्वास्तिक चिन्ह बनाइए, उसके ऊपर फिर तीन आंवले रख दीजिए, बाकी आंवले अपने बर्तन में रखिए, तीन आंवले निकाल के वहाँ पर रख दीजिए। उसके ऊपर आप एक पीला धागा या मोली का धागा जो भी हो, इतना धागा होना चाहिए, उसको तीन गांठ लग जाए और फिर उसके बाद से आपकी कलाई पर बांधने के लायक बन जाए, रह जाए वो धागा, इतना धागा आपका वो होना चाहिए। या तो प्लेन पीला धागा ले लीजिएगा अगर मिल जाए तो, अन्यथा आप मोली का धागा ले सकते हैं। और ये उन तीन आंवलों पर अर्पित करना है आपको। लेकिन उससे पहले आपको, जैसे कि वृक्ष में आप दूध की धार छोड़ के आए हैं, यहाँ भी आपको दूध का छींटा उन तीनों आंवलों पर लगाना है और हल्दी का आपको तिलक करना है उन तीनों आंवलों पर। भगवान विष्णु को अर्पित करने के लिए, भगवान श्री हरि को अर्पित करने के लिए हल्दी का तिलक लगाइए वहाँ पर, हल्दी के स्वास्थ्य के ऊपर उनको रखिए। और फिर वो मोली का धागा अगर आपके पास हो तो उसे हल्दी में थोड़ा रंग लीजिए, अन्यथा पीला धागा प्लेन आपके पास हो तो बहुत अच्छी बात है, वो आप वहाँ अर्पित करें उस उनके आगे और फिर वहाँ पर अपने विनती प्रार्थना करें। अब एक बात मैंने वहाँ भी आपको कहा कि वहाँ पर जब वृक्ष में आप पूजा करते हैं, दीपक प्रज्वलित करें और यहाँ भी भगवान विष्णु के आगे देसी घी का दीपक प्रज्वलित करें।
और वहाँ भी मैंने आपको कहा कि कोई ऐसी चीज़ बना के भोजन के रूप में, कोई खाने पीने की चीज़ ऐसी वृक्ष के नीचे भी लेके जाएं ताकि बाद में आप दान कर सकें। और यहाँ भी आपको आंवले जो बचे हुए हैं उनको आपको खुद भी प्रसाद के रूप में ग्रहण करना है। जो आंवले चढ़ाए हुए हैं उनको भी प्रसाद के रूप में ग्रहण कर सकते हैं और जो बचे हुए आंवले हैं उनको आप दान के रूप में किसी को दान दें। कोई आंवले की चीज़ बनी हुई हो तो आप दान करें। मतलब कुल मिला के आंवले की चीज़ का दान करना है। कहते हैं ये अक्षय नवमी है और इस दिन का दान किया हुआ, इस दिन का उपाय किया हो, अक्षय होता है। ये अक्षय नवमी भी इसीलिए कहलाती है और आंवला नवमी भी कहलाती है। तो आपको ये दान जरूर करना है। हो सके तो छोटी कन्याएं जो होती हैं उन कन्याओं को कोई पीली चीज़ आंवले की बनी हुई, आंवले की कैंडी मिलती है ना, वो छोटी छोटी भी ले आए आप बाज़ार से एक पैकेट, और ला के छोटी छोटी बच्चियों में आंवले की कैंडी भी ए, ए, आप बांट सकते हैं। यानी कि टॉफ़ियाँ छोटी छोटी जो होती हैं गोलियाँ, वो आप बांट सकते हैं। तो आंवले की चीज़ का उस दिन आपको दान करना है। आप मंदिर में भी आंवला दान करके आ सकते हैं। और जो वो धागा है जो आपने अर्पित किया है तीन गांठ वाला पीले रंग का, उसको आपको उठा के अपने पास रख लेना है। और जब भी आप रिश्ते के लिए कहीं बात करने जाएंगे, आपको कलाई पर, सीधी कलाई पर बांध के जाना है वो धागा। और जब भी बात करके वापस आएँ तो धागा खोल के और पूजा घर में आराम से रख दें। फिर फिर जब बात करें, जब सामने वाले रिश्ते वाले हों तो उस धागे को आपको उसी वक्त बांधना है और बांध कर ही जाना है। आप करके देखिए इस चीज़ को, आपको तुरंत रिजल्ट मिलेंगे। बच्चों का रिश्ता, सगाई, विवाह जो अटका हुआ है वो तुरंत होगा, क्योंकि ये धागा, इसको ऐसे मत समझ लेना, ये कोई सुनी सुनाई बात का नहीं है, बहुत आजमाए हुए उपाय हैं ये। तो ये तुरंत बच्चों के विवाह योग बनेंगे, शीघ्र विवाह होगा उनका, 24 घंटे के अंदर आपको चमत्कार दिखेगा और योग बनेंगे बच्चों के विवाह के। प्लीज़ वीडियो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में जय विष्णुदेव, जय लक्ष्मी माँ अवश्य लिखें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।